ऑफ सिटीजन्स एनआरसी को देश के गरीबों पर टैक्स बताने संबंधी राहुल गांधी के बयान पर बीजेपी ने कड़ा हमला बोला है। नैशनल पॉपुलेशन रजिस्टर की पृष्ठभूमि क्या है, आइए ये आपको समझाते हैं। एक बार रुख करेंगे, थोड़ा सा पीछे जाएँगे और समझेंगे कि कब इसकी शुरुआत हुई। करगिल युद्ध के बाद एक कमेटी बनी, उस कमेटी का नाम था Kargil review committee. Kargil review committee ने नागरिकों का जनसंख्या रजिस्टर बनाने की सिफारिश की और इस सिफारिश के ही तहत रजिस्टर बनाना सुरक्षा की दृष्टि से जरूरी माना कमेटी ने। अटल बिहारी वाजपेयी सरकार ने इस सिफारिश को स्वीकार किया और 2003 में नागरिकता कानून में संशोधन किया गया। नागरिकता कानून 1955 में 14 ए को जोड़ा गया। 14 ए क्या कहता है? केंद्र हर नागरिक को पंजीकृत कर एक राष्ट्रीय पहचान पत्र जारी करे। ये जो संशोधन हुआ वो ये कहता है। उसके बाद भारत के सभी नागरिकों का एक रजिस्टर बनाने का फैसला किया गया और इस फैसले के तहत जिसमें नागरिक भी हों और गैर नागरिक भी हों, ये दोनों तय हुआ। 2004 में यूपीए सरकार ने इस पर गौर करने के लिए मंत्री समूह का गठन किया और मंत्री समूह के गठन के बाद फिर जब 2008 में मुंबई हमला हुआ, इस हमले के बाद सुरक्षा की दृष्टि से NPR की मांग एक बार फिर बढ़ी और 2010 में NPR के तहत जनगणना की शुरुआत हुई। और इस शुरुआत में भी 6 जुलाई 2012 को तत्कालीन राष्ट्रपति प्रतिभा पाटिल को NPR के तहत पंजीकृत किया गया। इसी के साथ साथ तमाम तटीय इलाकों में राष्ट्रीय पहचान पत्र जारी किए गए। NPR अपडेट करने का काम साल 2015 में घर घर जाके सर्वे के जरिए किया गया। ये दौर रहा मोदी सरकार का। अब इसे फिर से अपडेट करने का काम अप्रैल 2020 से शुरू होगा, जो कि सितंबर 2021 की जनगणना में हाउस लिस्टिंग फेज के साथ चलेगा। NPR को समय-समय पर अपडेट करना जरूरी होता है। NPR का अपडेशन क्यों जरूरी है, इसके भी दो कारण होते हैं। दो कारण हैं जिसकी वजह से अपडेशन जरूरी है। इससे सरकारों को कल्याणकारी योजनाएँ बनाने में फायदा मिलता है। ये चिन्हित किया जाता है कि कितने लाभार्थी हैं, किनको मिल रहा है। साथ ही साथ एक और बड़ा कारण ये रहता है NPR को अपडेट करने का, सुरक्षा एजेंसियों को किसी नागरिक के बारे में जानकारी लेने में सुविधा होती है। तो ये एक महत्वपूर्ण एक तरह से कह सकते हैं दो कारण रहे जिसको NPR अपडेट करने की जरूरत है। साथ ही साथ NPR किस दौर से शुरू होके, यानी कि 2003 में इसकी एक तरह से शुरुआत या इस इसकी एक परिकल्पना की गई जिसको कि यूपीए के दौर में शुरुआत की गई और अब मोदी सरकार के समय इसका अपडेशन होना है। फिर ये इतने सवाल क्यों, इसी पर आज हम चर्चा भी करेंगे न्यूज नाइट में। वक्त एक छोटे से ब्रेक का, ब्रेक के बाद जुड़िए हमारे साथ।